जो कोई ऐसे जन को जो बाइबिल की आधी बातों को काट के पुराने लोगों के लिए है हाँ चलेगा चलेगा दारू भी चलेगा चलेगा बीड़ी भी चलेगा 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 पतनी के साथ में रात को किसी अपनी प्रेमिका के साथ में हफटा पंदर दिन गुजार दिये भी तो चलेगा ऐसे consider करके सिखाने वाले लोगों को Bible कहती है नमस्कार भी यदि तुम कीजेगा ना तो बाइबल कहती है तुम उनके बुरे कामों में भागे हो जाते हो क्योंकि वे बुरे कामों को स्विकार कर लेते हैं बुरे कामों को हेट नहीं करते हैं नफरत नहीं देते हैं और आज की कलीसियाओं में बुरे कामों के विशे में तो कोई बताता ही नहीं है और आप उसको सलाम पर सलाम ठोके जा रहे हैं तो क्या आपको भी बीड़ी पीने की आदत नहीं बनेगी क्या वो खुब गाते हैं, खुब गा जाते हैं, आदे घंटे गाते बजाते प्रचार हो जाता है, जब प्रचार खतम हो जाता है तब सारे की सारे चर्च के लोग धेर सारी बॉटल रखी रहती है फिर वहां मुरगा भी रखे रहता है सब बॉटल खोलते और पीते हैं और टुन हो करके अरे तुम क्या घर में जाके पीते हैं हम तुम्हारा इंतजाम चर्च में ही कर लेते तो कई तो वचन कम दारू पीने के चक्कर में चर्च पर चले आते हैं ऐसी भी कलीश याएं धर्ती पर हैं धर्ती पर नहीं इंडिया में हैं तो ऐसे जन को कोई नमस्कार कर रहा है तो बाइबिल का प्रभू कहता है आप उनके काम में भागी हो रहे हैं और इस प्रकार की बचन की आधी सिक्षा को छुपा करके उसकी सच्चाई नई बताने वाला यदि तुम्हारे घर में आवे तो बाइबिल साफ कहती है उसको घर में भी ने खुसने देना इसका मतलब है सिर भी खाना है पैर भी खाना है अतडिया भी खाना है क्या बात के लिए आपके मन को शुद्धी करण के लिए जिससे की दुरातमाएं आपके मन के अंदर में ना आ जाएं आज कितने विश्वासी लोग हैं बपतिसमा वाले उनके अंदर दुष्टातमाओं का manifestation रहता है कितने लोग हैं जो ये बात कह रहे हैं हम तो प्रभू को मानते हैं उसके बाबा जूद भी हम बंधन में पाए जाते हैं बंधन में इसलिए पाए जाते हैं क्योंकि आपके मन का उध्धार अभी भी नहीं हुआ है लोब होगा वासना होगी आपने किसी को माफ नहीं किया होगा किसी के साथ कोटकेस चल रहा होगा आपने समझोता नहीं किया अपनी पत्नी को पीटा होगा कितने लोग हैं जिनके साथ टूटे संबंद पाए जाते हैं तेरा भाई तुससे नराज है तो पहले जाके उससे मिल, तब मैं तेरी प्रात्ना सुईकार करूँगा, अन्यता मैं तेरी प्रात्ना सुईकार नहीं करूँगा, कितने लोग बैर के साथ प्रभु भोच खा रहे हैं, तो दुष्टा आत्माएं तो मन की अंदर हमला करेंगी, करेंगी, फिर शरीर में बीम नहीं हुई है, आपने उस छेत को बंद नहीं किया है, कई बड़े बड़े स्लैप लिकेज हो जाते हैं, जब हम सिमेंट डालते हैं, और इसके बाद हम जमीन में पड़ी हुई गिटियं डालते हैं, और रेत डालते हैं, तो गिटि और रेत के साथ ये घास के डालियां, घ भास भी आजाते हैं क्योंकि जब लेवर गिटी खटा करता है जमीन में पड़ी उसके साथ लंबे लंबे घास भी आजाते हैं इसलिए जब मसाला बनाया जाता है तो घास निकाल देना चाहिए और यदि वो मसाले के साथ घास भी चला गया और यदि वो उपर से लेकर तक अइसा तिरचा घास भी चला गया तो घास सूखने के बाद है खतम हो जाएगा, सड़ जाएगा फिर उस जगह पर जहाँ गास की डंडी है वहां सुराग हो जाएगी फिर बरसात में पानी वहां से निकल के आएगा हमको construction के बहुत बहतर idea है याद रखिएगा आज कितने slab है जो leakage है क्योंकि उसमें एक छोटा सा घास का तिनका भी मसाले में चला गया वो सडके तो गल गया परंतु सुराग बना दिया और वहां से पानी टप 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 करके बहता रहता इसका कोई लाज नहीं है याद रखिएगा हमारी भी जिंदगी में कई cracks होते हैं कई hole हो जाते है हो सकता है बिड़ी हो सकता है माबाप का अपमान हो सकता है किसी की कमिया निकालने की tendency हो सकता है किसी का नंगपन निकाल के बाहर बताने का काम जैसे नूह के बेटे हैं हाम कनान ने किया था हाम और कनान तु श्रापित है क्योंकि तु ने पिता के नंगपन को अपने भाईयों के सामने रखा है इसलिए कितने लोग हैं जो बुराई जहाग करके दूसरों के सामने रखते हैं वे कनान और हाम की तरह हैं जो दूसरों के पापों को उजागर करते हैं श्रापित हैं वे शेम और ये पेद के गुलाम हो जाएंगे और आज की तारिक में भारी अपराद याजकों के बीच में चल रहा है और वो ये है हर एक व्यक्ति याजकों की कमी निकाल कर कलीसियाओं में बांट रहा है ये पादरी के पीछे नहीं चलना है ये चंदे का गमन करता है इसका फलाने से रिष्टा है ये फलानी लड़की के साथ रहता है इसने इतनी प्रापर्टी बना लिया आपको सू समाचार बोलना है ऐसे बोलो जैसे परमेश्वर का वचन बोलते हो प्रभू ने तुम्हें कोई हाकीम बनाकर याजकों की कमी को हाइलाइट करने के लिए नहीं रखा किसी धर्मी का गिरना और खड़े होना उसके परमेश्वर के साथ होता है परमेश्वर खुद ही उसको ठीक करेगा आप उनकी कमीयों को हाइलाइट करके अपने लिए अमरकाल का नियाय न कमा लेना इसलिए डो नोट लुक दे नेगेटिव यदि आप निगेटिव देखने के आदी हैं तो कोई सुराग होगा जो दुरात्माय आपके अंदर आ सकती हैं ऐसे समय में कही न कहीं अंदकार की सत्ता आपको कैप्चर कर सकती सो बहुत से विश्वासी हैं जो शरीर में और दिमाग में बंधन में पाई जाते हैं क्योंकि वे प्रभू को मानते और जानते इसलिए येश्व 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 भी बोलते अन्य भाशा भी बोलते और दल दल करके और उसके बाद में लार भी टपकाते और थूख भी देते ऐसे समय में वो आत्मा में तो आजाद हैं परन्तु मन पाप के कारण शेतान के आने जाने का रास्ता बनाए रखता है और उनोंने उन गलतियों को नहीं जाना, उन गलतियों को नहीं माना और उसको छोड़ा भी नहीं, ऐसे समय में अंदकार की सत्ताएं मन के ऊपर अधिकार बना सकती है उनको सुसमाचार सुनाया जाए और पवित्रता के रास्ते पर चलना सिखाया जाए teach the word of God so they may begin to obey the commandment of God और ऐसे समय में आप बहतर रिती से उनको बचन सिखा सकते हैं Yes, so, शरीर की विमारी बहुत आसानी से कोई भी परातना करके निकाल सकता है इसके लिए ज़्यादा बड़े अविश्यक की जरूरत नहीं है कोई भी विश्वासी शरीर की विमारी को चंगाई दे सकता है परन्तु मन, शरीर, सरीर में छुटकारा बहुत आसान है मन और शरीर में छुटकारा थोड़ा और ज़्यादा कठिन है और शरीर, मन और आत्मा में छुटकारा ये तीनों की तीनों बहुत जटिल हैं जिसको निकाला नहीं जा सकता है वरने प्रभु एश्व मसी को मुक्तिदाता ग्रहन करना है फिर वचन की अनुसार चलना है एंदेन फिर इसके बाद आत्मा में प्राण में और शरीर में फून रिती से छुटकारा पा सकते हैं हालोलुया